Hello friends, welcome back to my channel, this is Subhash. चलिए देखते हैं कल मार्केट काउंट हम कर सकता है, कौन से STOCKS हम ट्रेड कर सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। निफ्टी अभी भी नेगेटिव है, लेकिन बैंक निफ्टी का अगर मोमेंटम देखेंगे near about all time high के आसपास से रिटर्न आया है। बहुत ही अच्छा मोमेंटम था, गैप डाउन खुला, एक बार रिकवरी किया। एक पॉइंट आपको ध्यान में आ रहा होगा, दो दिन पहले से मैं आपको कंटिन्यू बता रहा हूँ कि एक trending market three to five hundred point expected है। दैट टू कि स्पेशली वेडनेसडे कल ही हम लोग डिस्कस किए थे कि एक ट्रेंडिंग मार्केट हो सकता है, लेकिन हम लोग सोचे थे कि हाँ अगर यहाँ पे कोई नेगेटिव कैंडल बनाता है तो ये कंटिन्यू आ सकता है नीचे की तरफ, लेकिन गैप डाउन खुला, इमीडिएटली रिकवर किया, कहीं पे नेगेटिव का साइन ही नहीं था। उसके बाद यहाँ पे एक इनसाइड कैंडल बना, यहाँ पे भी इनसाइड कैंडल बना, बहुत ही अच्छा एक ब्रेकआउट में भी बहुत अच्छा ट्रेड मिला होगा। मैंने अभी अभी करंट पोजीशन अगर मैं बताऊं तो 41,000 के आसपास मैंने स्ट्रैडल बनाया है। स्ट्रैडल क्यों मैं ये इंटरेस्टिंग है क्योंकि दो महीने तीन महीने के बाद ही मैं स्ट्रैडल प्लान किया हूँ, नहीं तो मैं ट्रेंडिंग प्लान कर रहा था। अभी मैं क्यों प्लान किया हूँ 41,000 के आसपास, क्योंकि 41,900, 800 एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकते हैं और ये डायरेक्टली मूव किया इतना बड़ा, तो थोड़ा सा एक दो दिन भी वेट किया तो भी मुझे बहुत अच्छा प्रीमियम डिके हो सकता है। नीचे की तरफ ये सपोर्ट हो चुका है, तो 41,000 के नीचे अगर ये आना स्टार्ट करता है या क्लोजिंग करता है तब जाके मैं इसको स्क्वायर कर मतलब कवर कर सकता हूँ। अभी ये थोड़ा सा लॉसेस में चल रहा है, लेकिन अगर ये क्रॉस करता है 41,600 कल के दिन तो इसको मैं निकाल दूंगा, जितने भी लॉसेस होता है मैं निकाल दूंगा। अगर ये होल्ड करता है तो मैं इसको एक और दो दिन होल्ड करने वाला हूँ, फिर उसके बाद प्रीमियम डिके होते रहेंगे क्योंकि 41,000 के आसपास 1500 पॉइंट का मंथली बेसिस में मैंने प्रीमियम शॉर्ट मतलब शॉर्ट किया है, वीकली में मैंने नहीं किया है। अभी अगर हम लोग करंट में देखेंगे 41,600 एक रेजिस्टेंस है, अगर ये क्रॉस करता है तो नो डाउट हम लोगों को और मोमेंटम मिल सकता है। कल थोड़ा सा वॉलेटाइल टू साइडवेज मार्केट हम लोग प्लान कर सकते हैं, लेकिन वॉलेटिलिटी रहेगी। इतना बड़ा मोमेंटम होने के बाद पोजीशन स्क्वायर अप या नया पोजीशन एड ऑन, ये सारे बहुत सारी चीज़ें होने वाले हैं। 41,600 दैट मीन्स 41,500 क्रॉस करते ही साथ हम लोग पोजीशन बना सकते हैं। पचास से साठ रुपये या सत्तर से अस्सी रुपये स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इस टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। अगर इसके ऊपर सस्टेन करता है तो फ्लो में चलेंगे, एक अच्छा मोमेंटम इसके अंदर आ सकता है। और अगर नीचे की तरफ हम लोग देखेंगे तो 41,000 से लेकर 40,900 बहुत ही अच्छा एक सपोर्ट अभी ये बनना चाहिए। अगर इसके नीचे आता है तो ये लेवल के आसपास अगर कोई पॉजिटिव बनता है, लेट्स इमेजिन के नहीं मार्केट थोड़ा सा गैप डाउन खुला और ये लेवल पे कहीं पे पॉजिटिव कैंडल बना, फिर हम लोग प्लान कर सकते हैं यहाँ पे कहीं पे पोजीशन बाई करने के लिए। अगर इमेजिन करो कि नहीं 41,600 गैप डाउन खुला या फिर थोड़ा बहुत फ्लैट खुलने के बाद आधा घंटा एक घंटा इसी रेंज में अगर बना रहा, फिर हम लोग एक रेंज बाउंड मार्केट का प्लान कर सकते हैं 41,600 से लेकर 40,900 इसी रेंज के अंदर 500 पॉइंट रेंज के अंदर मार्केट कल एक्सपायर हो सकता है। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा है। जनरली क्या होता है, जब भी बड़ा मोमेंटम देता है एक या दो दिन मार्केट फिर पॉज ले लेता है, उसके बाद कंटिन्यूशन में जाता है। अगर यहाँ पे पॉज लेता है वेल एंड गुड, तो इसके लिए थोड़ा प्लान करना चाहिए। लास्ट एक्सपायरी में आपको पता होगा एक ट्रेंडिंग मार्केट था, तो कल के दिन एक ट्रेंडिंग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन एक पॉइंट ध्यान में रखो, अगर ये 500 फिर से क्रॉस करता है, जितने सारे लोग कॉल ऑप्शन शॉर्ट किए होंगे उन लोगों का फिर एसएल हिट होने वाला है और ये कंटिन्यूशन में जा सकता है। और जो प्रीवियस ट्रेंड था बाइंग के लिए बहुत सारे लोग और एड ऑन हो सकते हैं। इसके लिए कल 41,500 500 के ऊपर 5 मिनट का कैंडल क्लोज किया तो हम लोग प्लान करेंगे। अगर इसके नीचे आता है तो फिर ये फोर्टी फोर्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड से लेकर 41,000 ये रेंज के अंदर आके कहीं पे क्लोज करेगा। चलिए अभी हम लोग निफ्टी देख लेते हैं। निफ्टी अगर हम लोग देखेंगे आज के दिन इतना बड़ा मोमेंटम हुआ नहीं निफ्टी के अंदर, गैप डाउन खुला, उसके बाद रिकवर हुआ, जहाँ से क्लोजिंग प्राइस था वहाँ से रेजिस्टेंस हुआ और नीचे की तरफ ही आया। अगर क्लोजिंग आवर में देखेंगे कि शार्प सेलिंग इसके अंदर आया है। Momentum in the sense bank Nifty previous day का हाई ब्रेक करके ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है, वेरेज निफ्टी अगर देखेंगे थोड़ा सा वीक दिख रहा है। इन दिस कंडीशन हम लोग निफ्टी में थोड़ा ट्रेड प्लान नहीं करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी अगर 18,060 या फिर 18,040 के ऊपर अगर हम लोग प्लान करेंगे तो नो डाउट ऑलरेडी स्टॉक जा चुका होगा, तो थोड़ा सा हम लोग वेट करेंगे एक दो दिन, क्योंकि यहाँ पे 17,920 में ब्रेकआउट दिया है, 18,080 में एक रेजिस्टेंस है, तो इसी रेंज के अंदर अगर मार्केट रह सकता है, चांसेस आर वेरी हाई, तो थोड़ा सा हम लोग पॉज लेके ट्रेड करेंगे। कल एग्रेसिव ट्रेडिंग प्लान मत करना, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ऐसे हिट हुआ है, बहुत सारे लोग रिवेंज ट्रेडिंग कर सकते हैं, बहुत सारे लोग और कंटिन्यू जाएगा इस तरीके का मोमेंटम प्लान कर सकते हैं, तो बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी होने का चांसेस है। अगर आपको प्लान करना है तो 41,500 क्रॉस करते ही साथ हम लोग बैंक निफ्टी प्लान कर सकते हैं रादर देन निफ्टी। निफ्टी थोड़ा सा वीक दिख रहा है एज ऑफ नाउ, लेकिन मार्केट बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। एवरी ब्रेकआउट पे हम लोग बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं। चलिए अभी हम लोग स्टॉक देख लेते हैं। पहला स्टॉक है जुबिलेंट फूड। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे एक अच्छा खासा ब्रेकआउट यहाँ पे दिया है, आपको दिख रहा होगा 637 के ऊपर हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं बाई करने के लिए। दो से तीन रुपया स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है मैरिको। अगर हम लोग देखेंगे तो बहुत ही अच्छा यहाँ पे भी ब्रेकआउट दिया है, इस लेवल के आसपास से ये ब्रेकआउट दिया है। अगर ये कंटिन्यू करता है तो ये कंटिन्यू हो सकता है, क्योंकि लास्ट स्विंग के आसपास ट्रेड कर रहा है। अगर फ्लैट खुलने के बाद क्रॉस करता है तो हम लोग इसको बाई कर सकते हैं। 536 के ऊपर हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं। दो से तीन रुपया स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है इन्फी। अगर देखेंगे, देखिए मार्केट स्ट्रॉन्ग है, लेकिन जस्ट बिकॉज यूएस मार्केट के कारण ये इन्फो इन्फोसिस हो या आईटी स्टॉक हो गया, थोड़ा सा ये पॉज लिए हैं, ये ऊपर की तरफ जा सकते हैं, लेकिन हाँ हो सकता है कि नहीं ये फिर से रिटेस्ट करे, लेकिन एनी गैप अप, कल अगर गैप अप खुल जाता है लेट्स इमेजिन four one four eight five के ऊपर, तो हम लोग इसको इग्नोर कर देंगे, लेकिन फ्लैट खुलने के बाद वन फोर सेवन थ्री क्रॉस करते ही साथ हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं सेल करने के लिए। चार से पाँच रुपया स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा इसके अंदर। नेक्स्ट स्टॉक है H D F C life. एक अच्छा ट्रेंड लाइन के आसपास ये ट्रेड कर रहा है, ब्रेकआउट देने का कोशिश किया था, ब्रेकआउट फेल हुआ है और नीचे की तरफ आया, एक रेंज के अंदर ये ट्रेड कर रहा है, छोटा सा चैनल के अंदर ये प्लान कर रहा है, तो अगर ये इसके नीचे निकलता है तो फाइव सेवेंटी हो गया, फाइव सिक्सटी रेंज तक ये फिर से आ सकता है। तो फाइव हंड्रेड सेवेंटी फाइव के नीचे हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं, चार से पाँच रुपया स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू हम लोग का टारगेट रहेगा। देखिए मार्केट में एक ट्रेंडिंग आ चुका है, जिस तरीके से हम लोग एक्सपेक्ट किए थे बैंक निफ्टी हो गया निफ्टी के अंदर कि एक डायरेक्शनल आपको मिलेगा, और पर्टिकुलरली वेडनेसडे के दिन कल मैंने एक्सपेक्ट यही कर रहा था कि एक डायरेक्शनल ट्रेड मिलेगा दैट टू के नीचे की साइड। अगर एक स्टोरी बताऊँ तो मेरे पास बहुत अच्छा कॉल शॉर्ट मैंने किया था आपका forty one thousand four दिख रहा होगा, मैंने समय अराउंड 39,500 का कॉल शॉर्ट कर रहा था कल, क्योंकि एक सेलिंग का प्रेशर मुझे दिख रहा था कि नहीं आ सकता है, कंटिन्यूसली गैप अप खुल खुल के मार्केट ऊपर जा रहा था, तो एक कहीं ना कहीं से सेलिंग प्रेशर आ सकता है। लेकिन इन द एंड में इसको स्क्वायर अप करना पड़ा क्योंकि नेट एंड नेट में पोजीशन था, मैंने कुछ ओवरनाइट रखा नहीं था और जब 500 पॉइंट नीचे खुला मुझे लगा कि नहीं हाँ आज एक अच्छा प्रॉफिट मिस हुआ। लेकिन जिस तरीके से ये रिकवर हुआ, थैंक गॉड कि नहीं हाँ अगर अगर रहा होता, हो सकता है कि नहीं साइकोलॉजी के कारण वो थोड़ा सा ड्रैग हो जाता ऊपर की तरफ या लेट में प्रॉफिट बुक होता, क्योंकि बहुत अच्छा तरीके से रिकवर किया मार्केट। इसलिए मैं बोलता हूँ कि नहीं, जब भी मार्केट में ट्रेंडिंग आना रहता है वो टाइम पास ज़्यादा नहीं करता, क्विकली मूव करता है। तो फाइव मिनट हो गया, फिफ्टीन मिनट हो गया, ब्रेकआउट वगैरह प्लान करोगे एंड बड़े टारगेट्स के लिए प्लान करोगे तो अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। आई होप ये सारे पॉइंट आपको समझ में आ रहे होंगे। वीडियो चलो लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स, अभी इतना ही, थैंक यू.